आपका रिमोट कई बार टीवी चलाते समय आपको मिलता नहीं है या आपका रिमोट खो जाता है तो आप क्या सोचते हो कि अब मैं टीवी कैसे चलाऊं? ऐसे ही आज मैं वीडियो लेकर आया हूँ। अगर आपके पास सैमसंग का स्मार्ट एलईडी टीवी है और उसका रिमोट खो चुका है या आप अपनी मोबाइल से टीवी को चलाना चाहते हो, राइट? आपके पास रिमोट है पर आप चाहते हो कि मैं अपनी स्मार्ट टीवी सैमसंग की स्मार्ट टीवी को मैं मोबाइल से ऑपरेट करूँ, पूरा रिमोट मेरे मोबाइल में आ जाए, मैं जो चाहूँ वही चलाऊँ और मोबाइल से कमांड दूँ और आपकी टीवी वो जो रिमोट से काम करती वही मेरे मोबाइल से काम करे। तो ये वीडियो इसीलिए है कि हम हमें सैमसंग की स्मार्ट एलईडी टीवी को अपने मोबाइल में रिमोट बनाकर कैसे चलाएँ। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड देखना, कोई भी स्टेप मिस नहीं करना है। मैं आपका LEDTVGURU, मेरा यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। तो वीडियो मैं बिल्कुल लाइव करने वाला हूँ सैमसंग की स्मार्ट टीवी के साथ में, और आपके पास मोबाइल कोई सा भी हो, एंड्रॉयड मोबाइल होना चाहिए। उस एंड्रॉयड मोबाइल में आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी सैमसंग की, और पूरी सैमसंग का जो होम बार है, जो पूरे स्मार्ट टीवी का जो पूरी एप्लीकेशन है, वो सब आपके मोबाइल से ही ऑपरेट होगा, ठीक है। उसमें आपको क्रोम कास्ट की ज़रूरत नहीं है। आप जो यूट्यूब के गाने भी चलाना चाहते हो तो वो भी चला सकते हो। आपका वॉइस कंट्रोल वाला भी, जो वॉइस कंट्रोल भी काम करेगा आपका मोबाइल टीवी के अंदर। आपको वॉइस कंट्रोल रिमोट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप इसी मोबाइल को वॉइस कंट्रोल बना सकते हो। तो पूरे स्टेप बाय स्टेप आपको देखना होगा। तो अब करते हैं लाइव वीडियो। आपके पास सैमसंग का कोई भी स्मार्ट एलईडी टीवी हो और कोई सा मोबाइल हो, आपको मोबाइल में प्ले स्टोर पे जाना है। प्ले स्टोर पे सबसे पहले आपको ढूंढना है smart thing application. Smart thing applications को आपको अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लेना है, चाहे आपके पास कोई सा भी कंपनी का मोबाइल हो। स्मार्ट टीवी सैमसंग की है तो smart thing application only Samsung की प्रोडक्ट पे ये चलती है, यूज होती है। स्मार्ट थिंग एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद अपने मोबाइल में कौन-कौन सी सेटिंग आपको ध्यान रखना पड़ेगा, इसका एक फ़ायदा भी है, सैमसंग अकाउंट भी क्रिएट हो जाएगा। यहाँ पे आपको इसको ओनली फॉर जब आपको यूज करते हो तो लोकेशन कर दीजिए। अब यहाँ पे ना ऑलरेडी मेरे पास एक टीवी कनेक्टेड है, मैं दूसरी करूँगा, प्लस के निशान पे जाना है यहाँ पे, और यहाँ पे हमें ऐड डिवाइस करना है, ठीक है। ऐड डिवाइस करके आपको यहाँ पे कुछ भी नाम दे देना है और यहाँ पे आप चॉइस करना क्या प्रोडक्ट है यहाँ पे। तो हमारे पास सैमसंग का टेलीविज़न है, टीवी है, तो मेरे को यहाँ पे टीवी चॉइस करना है। सैमसंग का टीवी चॉइस करने के बाद में सर्चिंग फॉर डिवाइस, ठीक है। अब मेरे पास पैंसठ इंच का क्रिस्टल यूएसडी टीवी लिखा हुआ आ गया और तैंतालीस इंच का भी लगा हुआ है, तो मुझे पैंसठ इंच कनेक्ट करना है। मेरे सामने पैंसठ इंच टीवी चल रहा है सैमसंग का, इसका रिमोट बनाना है, तो हमें सिक्सटी फाइव इंचज़ पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपके पास कनेक्टिंग एनीथिंग रेडी आएगा और फिर इसके बाद में एक ओटीपी भेजेगा टीवी के ऊपर। ये मोबाइल बिल्कुल कॉर्नर पे देखना, ये यहाँ पे पिन भेजेगा आपका, ये ये टीवी पे साइड में स्मार्ट थिंग ने एक पिन भेजा, ये पिन आपको अपने मोबाइल में डाल लेना है। जैसे मोबाइल में डालोगे तो आपका टीवी यहाँ इस पे कनेक्ट होगा और ये डिवाइस नेम पूछेगा कि आप इस टीवी को क्या नाम देना चाहते हो। यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना ये ओटीपी डाल लेना है। जैसे ही आप ओटीपी डालोगे आपका जो टीवी और डिवाइस कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद में आप ऑटोमेटिकली यहाँ पे जो मोबाइल के ऊपर आपको रिमोट बना हुआ आ जाएगा। इसको कंटिन्यू कर लेना है। कंटिन्यू करने के बाद में आगे प्रोसेस हो रहा है। इसके बाद एक एक बार ही आपको कनेक्ट करना है, उसके बाद बार बार नहीं करना पड़ेगा। जब भी आप इसको स्मार्ट थिंग एप्लीकेशन को ऑन करोगे और अपना डिवाइस चॉइस करोगे, वहाँ पे ओके लिखा हुआ आ गया है और अब आपका जो मोबाइल है वो रिमोट में पूरी तरह कन्वर्ट हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे लास्ट स्टेप है और ये यहाँ पे मैं इसको लिविंग रूम का नाम दे देता हूँ टीवी को, सिस्टल sixty five crystal use D को, ठीक है। अब यहाँ पे ये आपका शुरू स्टार्ट हो जाएगा और आपका जो भी है, और यहाँ पे वॉइस कंट्रोल यहाँ से कमांड दोगे तो टीवी भी आपका वॉइस कंट्रोल वाला बन जाएगा अपने मोबाइल से ही। तो इसमें रिमोट के जो आपके मेन्यू बटन है और साउंड के हैं एंड होम बार है, सारा आ जाएगा। अब देखो ये पूरा रिमोट बन के आ गया है। अब यहाँ पे आप इसको एप्लीकेशन ऑन करना है, एप्लीकेशन चलाना है, आप यहाँ पे कर्सर की तरह भी यूज कर सकते हो। और आप देखो इसे वॉल्यूम में बढ़ाता हूँ, वॉल्यूम बढ़ना स्टार्ट हो चुका है इस पर। ये देखो वॉल्यूम है या फिर आपका होम पेज में कुछ लगाना है, मैं कुछ भी चलाऊंगा, ये देखो पूरा रिमोट बना हुआ यहाँ पे आ चुका है। और ये बीच का मेन्यू का बटन है, मैं इसको प्रेस करूँगा तो यहाँ पे सारी एप्लीकेशंस आ जाएगी, ठीक है। अब मेरा जो मोबाइल है वो पूरा रिमोट बन गया, सैमसंग का रिमोट पूरा आ चुका है और मैं अपने मोबाइल से ही इसको टीवी को ऑपरेट करूँगा। मेन्यू, साउंड और होम बार, एप्लीकेशंस ऑन करना, एप्लीकेशंस हटाना। और यहाँ पे सैमसंग का भी अकाउंट क्रिएट हो चुका है, जो आप एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हो आसानी से। अब आपको सैमसंग अकाउंट क्रिएट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसी स्मार्ट थिंग एप्लीकेशन से आपका सैमसंग अकाउंट भी बन चुका है। तो ये अगली वीडियो में बताऊंगा कि L G smart L E D T V में हम रिमोट जो मोबाइल में कैसे ऑपरेट करें। तो वीडियो आपको पूरी देखनी पड़ेगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर करो, शेयर कर सकते हो इस वीडियो को जिनको अपना, और अपना टीवी का नाम ज़रूर बताना कि मेरे पास ये टीवी, इसका रिमोट आप बना के वीडियो डालो, तो मैं ज़रूर उसकी वीडियो बना के ज़रूर डालूंगा। आप मेरे जो आगे वीडियो आने वाली है वो रिमोट की आएगी कि रिमोट की बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं कि हमारा रिमोट नहीं है, हम मोबाइल से कैसे ऑपरेट करें। तो प्लीज़ अपने अपने टीवीओ का मॉडल नंबर ज़रूर डालना नाम के साथ में। Thank you so much.